नमस्कार मैं हूँ आपके साथ रोहत उत्तरप्रदेश के पूर्व मुख मंत्री और समाजवादी पार्टी के मुख्या अखलेश यादव कहां से चुनाव लडेंगे अब धीरे धीरे तस्वीरें साफ हो रही हैं आपको बता दें कि पहले खबरे आ रही थी कि आजमगल के वो किसी भी एक विधान सभा से चुनाव लड सकते हैं लेकिन अब खबरों के अंसार माने तो अखलेश यादव मैंपूरी से चुनाव लडेंगे और मैंपूरी की करहल विधान सभा से वो अपना दावा ठोक सकते ह हैं आपको बता दें कि ये खबरे लगातार आ रही है कि अखलेश यादव मैंपूरी की सीट करहल से लड सकते हैं जो कि सेफ़ई के नस्दीक है और जहां पर समाजवादी पाल्टी का दब-बा बहुत लंबे समय से चला रहा है आपको बता दें कि करहल विधान सभा पर प समाजवादी पाल्टी का वर्चस साल 2007, 2012 और 2017 लगातार तीन बार विधान सभा चुनाओं में देखने को मिला है और यहां से लगातार तीनो बार समाजवादी पाल्टी जीत्ती आई है अब देखना होगा कि जब अखलेश यादव यहां से आ रहे हैं तो जो यहां पर मौ पूचे थे और उन्होंने यहां पर कुल मिला कर अच्छे खासे मार्जन से जीत हासिल की थी और बीजेपी के राम साक्ट को उन्होंने माद दी थी 2017 के चुनाओं में इसके लाओं उससे पहले भी वो दो बार लगातार जीतते रहे हैं एक बार उन्होंने बीएसपी को 2012 मे बीएसपी के पृत्यासी को हराया था इसके अलावा उन्होंने 2017 में बीजेपी के पृत्यासी को हराया मतलब यहां पर समाजवादी पार्टी का एकड़म रुद्बा रहा है और कहा जाता है किصोबरन सिंग्यादु जो कि यहां से जीतते हां है अब अखलेषयादव चुनाव लड़ते हुए दिखाई दे सकते हैं और ये सिफाई के करीब है मैनपورी जिले में ये सीट आती है और यहाँ पर समाजवादी पार्टी का बहुत ज्यादा रुधबा है और समाजवादी पार्टी का यहाँ पर बहुत ज्यादा वर्चस्व है ऐसे में अकलेस यादव मैनपूरी की करहल सीट से अब जब दाव ठोक रहे हैं और खबरें आ रही हैं कि अब यहीं से लड़ेंगे तो देखना होगा कि आगे अब किस तरीके सरनर्णिती सपा बनाती है फिलाल खबरें यहीं है कि समाजवादी पार्टी मुख्याक लेस यादव मैनपूरी के करहल से दावा ठोकने जा रहे हैं